So hey guys, welcome to YouTube channel guys. तो सबसे पहले ये वाली वीडियो को देखो गाइस, इस टाइप का वायरल वीडियो एडिटिंग को कैसे अपने फोन से बना सकते हैं गाइस। इस टाइप का जो कार का व्हील घूमने वाला इफेक्ट या तो इस टाइप का इफेक्ट तो कैसे अपने फोन से ही बना सकते हो। आज मैं बताने वाला हूँ दो जगह पे कैसे दो एप्लीकेशन पे बनाने सिखाऊंगा, एक तो एलाइट मोशन पे, दूसरा नंबर कैपकट पे। तो दोनों ही बहुत ही वायरल फेमस एप्लीकेशन है गाइस। तो आज दोनों ही जगह पे मैं बताने वाला हूँ। अगर इंटरेस्टेड है तो मैं भी इस टाइप का व्हील घूमने वाले इफेक्ट को सीखना है बहुत ही आसान तरीके से, वीडियो को लास्ट तक देखना गाइस। और इस टाइप का बहुत सारे इफेक्ट मैं बताने वाला हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तो गाइस अगर इंटरेस्टेड है तो वीडियो को अभी से लाइक करते हैं और हमारे चैनल पे पहली बार जुड़े हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है इस टाइप का और भी ट्रेंडिंग वीडियो देखने के लिए। तो चलिए गाइस आज का वीडियो को करते हैं स्टार्ट।
अलाइट मोशन में बताऊंगा, then CapCut में भी बताऊंगा सेम प्रोसेस। तो पहले अलाइट मोशन को ओपन कर लेना और ओपन करने के बाद गाइज तुम्हें जो भी कार वाली फुटेज है उसको ऐड करना है। तो यहाँ पर सिक्सटीन is to nine का रेशियो में मैं यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ। ये रहा कार वाली फुटेज, हाँ ये रहा, ठीक है। इसको ऐड कर लेना। ऐसे ऐड करने के बाद इसको सबसे पहले तो फिल एंड एडजस्ट में इसको सही से एडजस्ट कर लेना। एडजस्ट करने के बाद गाइज यहाँ पर प्लस वाला आइकन को क्लिक करना है, यहाँ सर्किल वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है और इसको यहाँ पर जूम कर देना, ठीक है। जूम करने के बाद यहाँ पर कलर जो है गाइज ग्रीन कलर सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद जो गाइज वीडियो है मतलब या फोटो है जो भी हो, उसको आपको क्या करना है, क्लिक करना है और इसको डुप्लीकेट लेयर कर लेना, ठीक है। डुप्लीकेट लेयर करने के बाद ये वाली जो फोटो है इसको और ये दोनों को मर्ज कर देना ऊपर में, ऐसा करके मर्ज कर देना। तो देखो ये हो गया चक्का, ये गाड़ी के अंदर मर्ज हो जा रहा है, तो तुम्हें बाहर मर्ज करना, ठीक है। सो ध्यान रखना। यहाँ पर आपको क्या करना है, इसको बैक कर देना, इसे बैक करना है और फिर से इसको लेना है और ये वाली। तो अब तुम्हारा जो चक्का है, चक्का यहाँ से देखो कट कट होके पी एन जी में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। अब इसको यहाँ एडजस्ट करना है। एडजस्ट करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, इस पर ग्रुप एंड मास्क वाले लेयर पर क्लिक करना है और मूव एंड ट्रांसफ़र पर क्लिक कर लेनी है। और सबसे पहले तो यहाँ पर नीचे वाले ये वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना और यहाँ पर एक की फ्रेमिंग लगाना है और दूसरा नंबर लास्ट पॉइंट पे एक की फ्रेमिंग लगाना, ओके। अभी लास्ट पॉइंट वाली जो ऑप्शन दिख रहा है, ठीक है, यहाँ स्टार्टिंग में तुम्हें एक मूव करवाना, दस टेन मूव करवा देना, टेन परसेंट। और एक मिनट इसको हटाना है, इसमें कोई मूवमेंट नहीं देना है। लास्ट वाली जो पॉइंट है, ये लास्ट वाली पॉइंट पे जाके यहाँ पर तीन सौ साठ या तीन सौ पैंतालीस पचास का अकॉर्डिंग रख देना ये जैसे। अब मैं यहाँ पर प्ले करूँगा तो देख सकते हैं ये मूव हो रहा है। अब थोड़ा सा मैंने क्या किया था, ये चक्का को घिसका दिया था, इसीलिए थोड़ा सा इधर उधर दिख रहा है। तो यहाँ पर सर्किल को अच्छे तरीके से सेलेक्ट कर लोगे तो बहुत ही अच्छा तरह से दिखेगा। अभी इसको क्या करना है, इसका अगर तुमको लग रहा है कि थोड़ा सा स्पीड बढ़ाना है तो यहाँ पर तुम्हें ये जो ऑप्शन दिख रहा होगा, दो की फ्रेमिंग के बीच में ये ऑप्शन दिख रहा होगा, ये ऑप्शन पे आना है और जितना स्पीड बढ़ाना है चक्का का वो स्पीड को आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये की फ्रेमिंग पे आके और ला पहला वाला पे एकदम स्लो हो जा रहा है, तो पहला वाला पे भी हमें क्या करना है, फास्ट कर देना है। ऐसे नहीं हो रहा तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिख रहा होगा, इसको ऐसे करके अप्लाई कर देना, ठीक है। तो तुम्हारा कुछ इस टाइप से चक्का मूव होते हुए नजर आएगा। ओके, यहाँ पर ये हो गया।
सो गाइस सबसे पहले कैपकट को ओपन कर लेना, ठीक है। ओपन करने के बाद यहाँ पर प्लस न्यू वाले प्रोजेक्ट को सिलेक्ट कर लेना और यहाँ पर जो भी फोटोज था वो फोटो को सिलेक्ट कर लेना, या जो भी वीडियो रहेगा आपका वो वीडियो को सिलेक्ट कर लेना। ये कार वाली फ़ोटो को मैं सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। और यहाँ पर सबसे पहले तो ये फ़ोटो है इसलिए कोई दिक्कत नहीं है, इसमें फ्रीज का ऑप्शन लाना नहीं पड़ेगा। अगर आपका वीडियो है तो वीडियो में फ्रीज वाले ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना और यहाँ से क्या करना है, इसको ओवरले पे ले आना है, ठीक है। ओवरले पे लाने के बाद ये वाली जो पार्ट है, अभी तो ये सेम टू सेम लग रहा है, ये वाले पार्ट को ड्यूरेशन ऊपर वाले पार्ट को सेम टू सेम कर लेना है। अब यहाँ पर आपको करना क्या क्या है कि रिमूव बीजी वाले ऑप्शन दिख रहा है, इसको आना है, कस्टम रिमूवल पे चलना है और यहाँ पर आपको ब्रश वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना और यहाँ पर थोड़ा सा जूम कर लेना और ये जो पार्ट है इसको आपको सेलेक्ट कर लेना ऐसे करके। देखो ये सेलेक्ट हो गया, अब इसको डन कर देना। तो यहाँ पर अगर तुम देखोगे तो, तो ये एक कट के पी एन जी निकल गया, ठीक है। अब इसको यहाँ सेट रहने देते हैं। अब क्या करना है तुम्हें, बैक आना है। बैक आने के बाद एक की फ्रेमिंग लगाना है और एंडिंग पोजीशन पे की फ्रेमिंग लगाना है, ठीक है। अब एंडिंग वाली जो पोजीशन दिख रहा है इस पर तुम्हें क्या करना है, ऐसे करके रोटेट कर देना। एक बार प्ले करके देखना कि ये सही से मूव हो रहा है कि नहीं। देखो बिल्कुल ही सही हो रहा है, बट यहाँ पर क्या प्रॉब्लम हुआ कि ये थोड़ा सा छोटा हो गया जाके, तो यहाँ पर इसको एडजस्ट कर लेना है ताकि ये देखो बहुत ही सही लग रहा है। अब इसको टाइमलाइन को स्पीड करने के लिए यहाँ पर आपको एक ग्राफ देखने को मिलेगा, जिसके अकॉर्डिंग तुम यहाँ पर एडजस्ट करके इसका जो ग्राफ है यहाँ से नीचे से एक पॉइंट लगा के ये यहाँ से, नहीं तो ये मैनुअली आके मैनुअली भी कर सकते हो। तो मैनुअली करने के लिए यहाँ से देखो ऊपर में एक ग्राफ लगा दिया और ऐसे करके कर दिया। अब यहाँ पर अगर तुम प्ले करोगे तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा फास्ट हो जाएगा, तो वीडियो तुमको समझ ही नहीं आएगा कि वीडियो कहाँ किस लेवल पे घूम रहा है, ठीक है। जैसे कि ये वाली लेवल, तो इसको थोड़ा सा एक पॉइंट लगा के थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ। अभी वीडियो अगर तुम देखोगे तो ये चक्का बहुत ही ज़्यादा फास्ट मूव करते हुए नजर आएगा, ठीक है। तो तुम यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो कि तुम्हें चक्का अपना कितना फास्ट मूव करवाना है। जैसे कि यहाँ पर भी बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, इसको यूज कर सकते हो। रही बात स्मोक वाली इफेक्ट का, तो इसमें ऐड ऑप्शन पे जाना है और जो वीडियो अभी स्मोक वाली इफेक्ट ग्रीन स्क्रीन में आता है गाइज, मैं तुम्हें दे दूंगा लिंक इसका, इसको आपको ऐड करना है और इसको क्रॉप कर लेना है स्टार्टिंग से। मुझे यहाँ से लगाना है तो यहाँ से क्रॉप कर लेता हूँ और ये वाली पोजीशन को यहाँ से एडजस्ट कर लेता हूँ, डन करना। अब यहाँ पर की फ्रेमिंग पे जाना है, सॉरी की फ्रेमिंग ये
रिमूव बीजी पे और इसका जो क्रोमा की वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करके यहाँ से जो क्रोमा की वाले पार्ट को सेलेक्ट कर लेना। हालांकि ये वाली जो स्मोक इफेक्ट है इसमें थोड़ा सा ग्रीन पार्ट को थोड़ा सा यहाँ पर प्रॉब्लम है, इसीलिए थोड़ा सही से हो नहीं रहा है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तुम दूसरा वाले कोई भी स्मोक इफेक्ट को डाउनलोड कर लेना, यूट्यूब से बहुत सारे मिल जाता है गाइज। तो यहाँ पर एडजस्ट कर देना। सो हमारा वीडियो कुछ इस टाइप से दिखेगा। हालांकि स्मोक इफेक्ट उतना सही से वर्क नहीं कर रहा है, मैंने अलाइट मोशन पे भी दिखाया था, तो यहाँ पर दूसरा स्मोक इफेक्ट को यूज कर सकते हो। होप सभी को समझ में आ गया कि कैसे तुम्हें वीडियो क्रिएट करना है। अलाइट मोशन वाला भी, भी देखा और तुम्हें यहाँ भी देखने को मिल रहा है, तो दोनों ही तुम जो ट्रिक है यूज कर सकते हो कैपकट पे भी और सेम अलाइट मोशन पे भी या कोई भी अलग एप्लीकेशन है उस पर भी। सो होप सभी को समझ में आ गया इफेक्ट कैसे क्रिएट करना है। अगर नेक्स्ट इफेक्ट जानना सीखना चाहते हो तो वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।